नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रवी चप्टे और आज हम देखेंगे समुच्चे बोधक अवेय और समुच्चे बोधक अवेय के भेद समुच्चे बोधक अवेय किसे कहते है जो अवेय दो शब्दो या दो वक्यों को जोडते है उन्हें समुच्चे बोधक अवेय कहते है दूसरी परिवाशा देखो, जिन अवयों की वजह से दो या दो से जादा वक्य, शब्द या वक्योंच जुड़ते हैं, उन्हें समुच्य बोधक अवयय कहते हैं एक बात याद रखिए, समुच्य बोधक अवयय शब्दो या वक्यों को जोडने का काम करते हैं जैसे मुझे दिवाली के दिन लड़ू या जले भी चाहिए, रमेश बड़ा विद्वान और दयालू व्यक्ति है, कुछ खाने को न मिला तो उसने पानी पी लिया, राज खेलने आएगा क्योंकि आज उसे चुट्टी है, शिक्षक ने कहा कि हम महा बलेश्वर जाएंगे, इन वाक्यों में या और तो क्योंकि की यह शब्द अव्यय है, यह अव्यय दो शब्दों या दो वाक्यों को जोडने का कारिय करते हैं, इसलिए यह समुच्चे बोधक अव्यय है, इसी के साथ तब और वर्ना किन्तू परंतू इसलिए बलकी ताकी क्योंकि या अत्वा एवं तथा अन्यता यह सभी समुच्चे बोधक अव्यय है, समुच्चे बोधक अव्यय के भेद, समुच्चे बोधक अव्यय के मुख्य दो भेदे, एक समानाधी करन समुच्चे बोधक अवेया और दूसरा व्याधी करन समुच्चे बोधक अवेया समानाधी करन समुच्चे बोधक अवेया के छे बेदे उनमें संयोजक समानाधी करन समुच्चे बोधक अवेया विभाजक समानाधी करन समुच्चे बोधक अवेया वियोजक समानाधीकरन समुचे बोधक अवेया के चार भेदे कारण सुचक व्याधीकरन समुचे बोधक अवेया, उद्देश सुचक व्याधीकरन समुचे बोधक अवेया, संकेत सुचक व्याधीकरन समुचे बोधक अवेया, सोरूप सुचक व्याधीकरन समुचे बोधक समान अधिकरन समुच्चे बोधक अवेय किसे कहते हैं? जिस समुच्चे बोधक अवेय से दो समान वाक्यों शो पदो और वाक्यों को परस पर जोड़ा जाता है उन्हें समान अधिकरन समुच्चे बोधक अवेय कहते हैं समान आधी करन समुच्चे बोधक अवेय मुख्य वाक्यों को जोडते है जैसे और तो अथ्वा लेकिन इसलिए या आधी वाक्य सीता और गीता बाजार साथ गए तुम खेलोगे तो मैं भी खेलूगा तुम खेलो अथ्वा पड़ाई करो दिलि गाव गया लेकिन पहुचा नहीं था मेरी किताब हो गई इसलिए मैंने दुसरी खरी दी मैं या मेरा भही जरूर समारोहों में आएगे इन वाक्यों में ऑर तो अथ्वा लेकिन इसलिए या इन अवेयो दौरा दो समान वाक्यों को जोड़ने का काम किया है इसलिए यह अवेय समानाधी करन समुच्चे बोधक अवेय है अब हम समानाधी करन समुच्चे बोधक अवेय के भेद देखेंगे समानाधी करन समुच्चे बोधक अवेय के छे भेद है उनमें से पहला संयोजक समानाधी करन समुच्चे बोधक अवेय जिस समुच्चे बोधक अवेई से शब्द वाक्य और वाक्याउश परस पर जुडते हैं उन्हें सयोजग समानाधी करन समुच्चे बोधक अवेई से दो या अधिक वाक्यों को आपस में जोडा जाता है या इकटा किया जाता है संयोजग समानाधी करम समुच्चे बोधक अवेया में भी और तथा एवं यह शब्दा आते है वाक्य चुहा और बिल्ली साथ खेल रहे थे आप पेन तथा पेंसिल से लिख सकते हो माता पिता एवं गुरु जनों का सम्मान करना चाहिए इन वाक्यों में और तथा एवं यह अवेय संयोजग समानाधी करम समुच्चे बोधक अवेया है समानाधी करम समुच्चे बोधक अवेया का दूसरा भेदे विबाजग समानाधी करम समुच्चे बोधक अवेया जिस समुच्चे बोधक अवेय से शब्दों, वाक्यों, वाक्योंशों और उपवाक्यों में परस पर विभाजन प्रगट करते हैं, उन्हें विभाजक समानाधी करम समुच्चे बोधक अवेय कहते हैं विभाजक समानादी करम समुच्चे बुदक अव्यय चब्द भेद बताते हुए भी वक्यों को जोडते हैं विबाजक समानादी करम समुच्चे वोधक अव्ययों के वाक्यों में ताकि परन्तु तो या अत्वा अन्यथा वा मगर या या चाहे चाहे क्या क्या नहीं तो यह अव्ययों आते हैं वाक्य राकेश गया परन्तु दिनेश नहीं गया सुनील पड़ाई कर ताकि परिक्षा में उत्तिर न हो तुम खेलोगे तो मैं भी खेलूगा इन वाक्यों में परन्तु ताकि तो यह अव्ययों विबाजक समानादी करम समुच्चे वोधक अव्ययों है समानादी करम समुच्चे वोधक अव्ययों का तीसरा भेद है विकल्प सुचक समानादी करम समुच्चे वोधक अव्ययों जिस समुच्य वोधक अवेय से शब्दो और वाक्यों में विकल्प का पता चलता है उसे विकल्प सुचक समाना धीकरन समुच्य वोधक अवेय के वाक्यों में या अत्वा, अन्यता की यह शब्दा आते है वाक्य मैं छुट्टियों में मुंबई या दिल्ली जाऊंगा घर से जल्दी निकलो अन्यथा गाड़ी छूट जाएंगी तुम खेलो अथ्वा पड़ाई करो इन वाक्यों में या अन्यथा अथ्वा यह अव्वेय विकल्प सुचक समानाधीकरन समुच्य बोधक अव्वेय का चौथा भेदय विरोध सुचक समानाधीकरन समुच्य बोधक अव्वेय जिस समुच्य बोधक अव्वेय से दो परसपर विरोधी कथनों और उपवाक्यों को जोडते हैं उन्हें विरोध सुचक समानाधीकरन समुच्य बोधक अव्वेय कह विरोध सुचक समानादी करन समुच्य बोधक अवेय से विरोध का पता चलता है। दिलिक गाव गया लेकिन पहुचा नहीं। इन वाक्यों में परन्तु, पर, लेकिन यह अवेय विरोध सुचक समानाधीकरन समुचे बोधक अवेय है। समानाधीकरन समुचे बोधक अवेय का पाच्वा बेद है परिनाम सुचक समानाधीकरन समुचे बोधक अवेय। जो समुच्चे बोधक अवेय दो उपवाक्यों को जोड़कर परिनाम दर्शाते हैं, उन्हें परिनाम सुचक समानाधीकरन समुच्चे बोधक अवेय कहते हैं, परिनाम सुचक समानाधीकरन समुच्चे बोधक अवेय से परिनाम का पता चलता है, परिनाम सुचक समानाधीकरन समुचे बोधक अव्वेयों के वाक्यों में अन्य था इसलिए फल सरूप इसलिए इस कारण परिनाम सरूप ऐसे शब्द आते हैं वाक्य मेरा पेन खो गया इसलिए मैंने नया खरीदा तुम साथ नहीं थे अन्य था हम चोर पकड़ लेते बाराती देर से पहुचे इस कारण शादी में देर हुई इन वाक्यों में इसलिए अन्य था इस कारण यह अव्वेयों परिनाम सुचक समानाधीकरन समुचे बोधक अव्वेयों है समानाधीकरन समुच्चे बोधक अवेय का छटवा भेद है वियोजक समानाधीकरन समुच्चे बोधक अवेय जिस समुच्चे बोधक अवेय से अपने दोरा जुडने वाले और एक को त्यागने का पता चलता है उसे वियोजक्ष समानाधी करन समूच्य बोदक अवेय मैं हमें दो वस्तों में से एक को पूतक करने का या अलग करने का बोध होता है वियोजक समाना दिकरन समुचे बुदक अव्यों के वाक्यों में अत्वा या न यह शब्दा आते हैं वाक्य दिनेश अत्वा रमेश अच्छा खेला होगा वहा न तुम थे न तुमारी परच्छाई थी मैं या मेरा भाई जरूर समारों में आएंगे इन वाक्यों में अत्वा न या यह अव्यय वियोजक समाना दिकरन समुचे बुदक अव्यय है अगले विडियों में हम व्यादी करन समुचे बुदक अव्यय के भेद देखेंगे धन्यवाद